नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
की प्रारंभिक परीक्षा जो कि अत्यंत नज़दीक आ गई है, उसके लिए आप बेहतर तैयारी में लगे होंगे और हमारी ओर से सेक्शनल मॉक टेस्ट आपको दिए जा रहे हैं वीडियोस के माध्यम से। इस श्रृंखला से जुड़े रहिए और लगातार अभ्यास करते रहिए, क्योंकि अंत समय में अभ्यास ही काम आता है। और दोस्तों, अगर आप कम समय में बेहतर रिवीजन करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को एक सही दिशा देना चाहते हैं, तो आप हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि bpsc प्रीलिम्स के लिए ही लॉन्च किया गया है। और वहाँ पर आपको कंप्लीट गाइडेंस दिया जाएगा, पूरा स्टडी मटेरियल दिया जाएगा और सब कुछ संक्षिप्त और समग्र होगा, जिससे कि आपकी पूरी तैयारी संपूर्ण हो पाएगी। तो आप चाहें तो उससे जुड़ सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस लेक्चर को और इसमें 100 एम सी क्यूज़ है टोटल, बाइलिंगुअल फॉर्मेट है। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से सत्य कथन का आपको चयन करना है, तो बताइए सही कौन सा है। पहला स्टेटमेंट आपको दिया गया है, ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है, थोड़े से ये ट्रिकी होते हैं, हालांकि इसमें ये संभावना होती है कि अधिकतर सत्य हो, लेकिन हमेशा ये हो आवश्यक नहीं है। तो कलमा का अर्थ होता है अल्लाह और उनके रसूल में विश्वास करना। कलमा जो शब्द है इसका इस्लाम में क्या मतलब होता है? अल्लाह और उनके रसूल में विश्वास करना। नमाज में दोपहर के बाद के समय को असीर कहा जाता है। अंग्रेजी वर्जन भी आप इसका देख रहे हैं। मोहम्मद साहब की ज्ञान प्राप्ति की घटना को खुदाई इल्हाम के नाम से जाना जाता है। उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था तो वो घटना क्या कही जाती है? खुदाई इल्हाम कही जाती है। और 16 जुलाई 622 ईस्वी की बात है, मोहम्मद साहब को मक्का से यसरीब जाना पड़ा, जो कि बाद में मदीना कहलाता है। तो ये सब दिया है और ई वाला ऑप्शन जैसा कि bpsc के प्रीलिम्स में हमेशा ही होता है और आयोग इसे बनाए रखेगा, तो इसमें दिया हुआ है कि कोई नहीं या फिर सभी सत्य हैं। तो देखिए इसमें जितने भी स्टेटमेंट हैं आप ध्यान से देखिएगा, सभी सत्य हैं और इसीलिए हम ई वाले ऑप्शन को चुनते हैं। ठीक, जितने भी स्टेटमेंट दिए हैं, ए वाला, बी वाला, सी वाला और डी वाला, सभी सही है। प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। प्रथम चार पवित्र खलीफाओं को क्या कहा जाता है? पहले जो चार पवित्र खलीफा थे उनको क्या कहा जाता है? तो इनके नाम आप जानते हैं, अबू बक्र हैं, उमर हैं, उस्मान हैं और अली हैं, यही पहले चार हैं और इन्हें खुलफाए राशिदीन के नाम से भी संबोधित किया गया है। तो इसमें से हम करेक्ट आंसर कौन सा चुनेंगे? इसका सी वाला चुनेंगे, खुलफाए राशिदीन, मतलब उन्हें संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है। उनके नाम नहीं बताने थे, नाम तो आपको यहाँ आंसर में बताया गया, लेकिन यहाँ पर आपको चुनना था उनके लिए संबोधन, तो उन्हें खुलफाए राशिदीन कहा जाता है। सी वाले ऑप्शन को चुना। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन को देखिए, कश्मीर में सबसे पहले जजिया किस शासक के द्वारा लगवाया गया था? जजिया कर जो था ये गैर मुसलमानों पर लगता था, तो कौन से शासक के द्वारा कश्मीर में पहली बार इसको आरोपित किया गया था?
दोस्तों, इसमें विकल्प आप देख रहे हैं, पहचानना आसान है, हालाँकि सभी शाह ही हैं, लेकिन सिकंदर शाह के द्वारा ये पहली बार जजिया जो है ये आरोपित किया गया था। और गुजरात की अगर हम बात करें स्टेट वाइज, तो वहाँ पर जजिया सबसे पहले लगाया था अहमद शाह ने। तो आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या चार को देखिए। बारह सौ उनतीस की बात है, बारह सौ उनतीस ईस्वी की बात है। बगदाद के अब्बासी खलीफा से इल्तुतमिश ने एक उपाधि धारण, धारण की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद उसका दामाद इल्तुतमिश गद्दी पर बैठता है और ये प्रॉपर सुल्तान वाले तरीके से अपना शासन संभालता है। तो इसमें आप बताएँ कि ये अब्बासी खलीफा जो बगदाद के थे, इनके द्वारा कौन सी उपाधि इल्तुतमिश ने प्राप्त की थी? यहाँ आप उपाधियों को देख रहे हैं और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ई हो जाएगा। देखिए, उपरोक्त में से कोई नहीं और एक से ज़्यादा वाला हमने चुन लिया। असल में बारह सौ उनतीस में बगदाद के अब्बासी खलीफा जिनका नाम था अल मुंतसिर, उनसे इल्तुतमिश ने मान्यता प्राप्त की थी और अब्बासी खलीफा से उस समय इल्तुतमिश को कोई भी उपाधि, कोई भी उपाधि नहीं प्राप्त हुई थी। और यामीन उल खिलाफत की जो उपाधि है ये अलाउद्दीन खिलजी ने खुद धारण की थी, तो ये अलाउद्दीन की उपाधि। तो खलीफा से कोई टाइटल नहीं, सिर्फ मान्यता प्राप्त होती है, तो ई वाले ऑप्शन को इसीलिए चुना है। इसके बाद पांचवें क्वेश्चन को देखिए। महमूद गजनवी का जो समय था, मतलब जिस समय वो भारत पर हमला कर रहा था, तो कश्मीर में लोहार वंश की स्थापना किसने की थी? कश्मीर की ये डायनेस्टी है लोहार डायनेस्टी, तो इसकी नींव किसने रखी थी? राजा महिपाल ने रखी थी, परमार भोज ने रखी थी, संग्राम राज या फिर राजेंद्र प्रथम। तो विकल्प आसान है, इसमें आप सभी डायनेस्टी के रूलर्स को पहचान सकते हैं। संग्राम राज जो कि 1003 से लेकर 1028 तक अपना रूल करते हैं, उन्होंने लोहार वंश, वंश को स्टेब्लिश किया था। और परमार भोज और बंगाल के महिपाल, इन सबको आप जानते हैं। और राजेंद्र प्रथम जो है ये चोल शासक है। ये सब समकालीन थे गजनवी के, लेकिन यहाँ पर ये पूछा गया है कि लोहार वंश की स्थापना किसने की थी, तो हम संग्राम राज को चुनेंगे। इसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन को देखिए। एक हज़ार अट्ठारह ईस्वी में जब गजनवी ने पहली बार गंगा घाटी में प्रवेश किया तो सबसे पहले कौन से स्थान पर हमला बोला? मथुरा, कन्नौज, वृंदावन और बरन, जिसे कि बुलंदशहर कहा जाता है, तो बताइए इसमें से कौन सा होगा? और ये जो सिक्स क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर इसमें से डी वाला हो जाएगा। डी वाले को आप चुन लीजिए, बरन। ये गंगा घाटी में जब पहले प्रवेश करता है, एक हज़ार अठारह की ये बात है, तो बरन पे हमला बोलता है, उसके बाद फिर आगे ये मथुरा, वृंदावन, कन्नौज सबको अपना शिकार बनाता है। तो डी वाले ऑप्शन को चुनकर सेवेंथ क्वेश्चन को देखते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि अबू रेहान के उपनाम से किसको जाना जाता था? तो फिरदौसी को कहा जाता था, फराबी के लिए संबोधन था, उसरी के लिए था, तुसी के लिए था, किसके लिए था? तो फिरदौस को, फिरदौसी जो थे इनको फारसी का होमर कहा जाता था, इनके लिए ये उपाधि थी। अबू रेहान की जो उपाधि है ये इसमें से किसी के लिए भी इस्तेमाल नहीं होती थी। अबू रेहान का उपनाम किसके लिए इस्तेमाल? अलबरूनी के लिए। तो अलबरूनी नाम इसमें दिया नहीं, इसलिए हम ई वाले को चुनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट को देखिए। तुगलकाबाद शहर की स्थापना कौन से सुल्तान ने की थी और यह दिल्ली के किस क्रम के नगर के रूप में विकसित हुआ? मतलब दिल्ली में कौन से क्रम के नगर के तौर पे इसको विकसित किया गया? चौथा था, पांचवा था, इसे क्रम बताना है। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा? देखिए इसका राइट आंसर होगा गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलकाबाद शहर की स्थापना की थी और दिल्ली का ये तीसरा नगर था, तो इसमें से हम डी वाले ऑप्शन को इसीलिए चुन रहे हैं।
प्रश्न संख्या नौ को देखिए। सबसे पहले निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सिंह के सिंध के देवल में, सिंध प्रांत जो था उसके देवल में जजिया कर लगाया था? तो फिर ये फिरोज शाह तुगलक का काम था या फिर मोहम्मद बिन कासिम ने किया था? गयासुद्दीन बलबन और तुगलक का नाम, मतलब तुगलक डायनेस्टी के गयासुद्दीन तुगलक का नाम दिया है। फिलहाल इसमें उत्तर देना आसान है। मोहम्मद बिन कासिम का हमला होता है, अरबों की सिंध विजय का जो वृत्तांत है आपने सुना है, और उसके बाद जो सीमावर्ती प्रांत है वहाँ जजिया लगाने का ये लोग शुरू करते हैं। तो इसमें से करेक्ट आंसर मोहम्मद बिन कासिम हो जाएगा, बी वाले ऑप्शन को चुना। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या दस को देखिए। यहाँ आगे ही एक ब्लैंक स्पेस है और कहा गया कि दिल्ली सल्तनत के पहले सुल्तान ये थे जिन्होंने कि अपने नाम के साथ गाजी शब्द जोड़ा। दिल्ली सल्तनत का वह सुल्तान आपको पहला चुनना है जो कि गाजी उपाधि धारण करता था। तो फिरोज शाह तुगलक थे या फिर गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन कासिम या बहलोल लोदी? यहाँ बात दिल्ली सल्तनत की हो रही है, तो अब ध्यान से देखें। करेक्ट आंसर इसका बी होगा, गयासुद्दीन तुगलक जब दिल्ली का सुल्तान बनता है तो उसने गाजी शब्द को अपने नाम के साथ जोड़ा। ठीक है, तो इसमें हम गयासुद्दीन तुगलक को चुनते हैं और आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह को देखें। पूछा गया कि लोदी वंश के निम्नलिखित में से किस शासक ने चौदह सौ इक्यावन में गाजी की उपाधि धारण की थी? गाजी की उपाधि बड़े तगमे वाली उपाधि होती थी, काफिरों को मारने वाला। तो बताइए, बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, दौलत खान लोदी, इब्राहिम लोदी, इसमें से कौन सा होगा? इलेवेंथ क्वेश्चन करेक्ट आंसर इसका ए होगा। चौदह सौ इक्यावन में बहलोल लोदी ने गाजी की उपाधि धारण की थी, तो इसमें से करेक्ट आंसर को चुन लिया। आगे बढ़ते हैं, लोदी डायनेस्टी में ये बहलोल लोदी के द्वारा धारण किया गया था। प्रश्न संख्या बारह को देखिए, किस युद्ध के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? तो इसमें से कुछ जो है वो तो योग्य रहते हैं और गाजी की उपाधि धारण करते हैं, मतलब सच में वो बड़े पैमाने पर नरसंहार किए रहते हैं, लेकिन कुछ जो है वो अयोग्य शासक भी ऐसे हैं जो कि इस उपाधि को धारण कर लेते हैं। फिलहाल बाबर के द्वारा ये गाजी की उपाधि धारण की गई थी, तो कौन से युद्ध के बाद? पानीपत के, चंदेरी के, खानवा के, घाघरा के, इसमें से कौन सा होगा? तो ये खानवा का युद्ध था और गाजी की उपाधि ये इसके बाद ही धारण करता है सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस। तो आप बताएं कि ये खानवा का युद्ध किसके खिलाफ बाबर ने लड़ा था, मतलब कौन सा भारतीय राजा इसमें लोहा ले रहा था बाबर से? प्रश्न संख्या तेरह को देखिए, निम्नलिखित शासकों में से कौन सा भारत का पहला मुस्लिम शासक था जिसने हिंदुओं से जजिया कर नहीं वसूलने का आदेश दिया? उस जमाने में यानी सल्तनत काल और जो मध्यकाल का मुस्लिम दौर चल रहा था उसमें जो शासक जजिया नहीं वसूलता था उसको बहुत ही दयालु माना जाता था। अब बताइए ये कौन था? नासिरुद्दीन महमूद, आराम शाह, अलाउद्दीन हसन और मोहम्मद गवान, कौन सा होगा इसमें से? तो करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा, बहमनी शासक अलाउद्दीन हसन, और ये तेरह सौ सैंतालीस से लेकर पंद्रह तेरह सौ अट्ठावन तक का समय है। ये भारत का पहला मुस्लिम शासक था जिसने कि हिंदुओं से जजिया कर नहीं वसूलने की बात की थी और इसीलिए हम सी वाले को चुनते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौदह को देखिए, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो कश्मीर में सबसे पहले जजिया कर बहराम शाह ने लगाया था और गुजरात में सबसे पहले जजिया कर लगाने वाला अहमद शाह था, मतलब उसी के समय में लगता है। शेर शाह के शासनकाल में जजिया कर को नगर कर की संज्ञा दी गई थी। ये नगर का कर था, मतलब इसे टाला नहीं जा सकता है, मतलब धार्मिक कर से न जोड़कर इसे नगर की व्यवस्था से जोड़ दिया था। और इसमें से कोई नहीं, तो कोई नहीं को चुनेंगे तो इसका मतलब होगा कि कोई गलत नहीं है। अब देख कर बताइए, फिलहाल इसमें गलती है।
इसका जो ए वाला स्टेटमेंट है वही गलत है। कश्मीर में सबसे पहले जजिया कर जो है ये अहमद शाह के काल में, माफ़ कीजिए, सिकंदर शाह के काल में लगवाया गया था। सिकंदर शाह के द्वारा ही लगवाया गया था। तो यहाँ पर बहराम शाह नहीं बल्कि सिकंदर शाह होगा। बाकी जितने स्टेटमेंट दिए हैं वो सब परफेक्ट हैं, लेकिन हमें गलत खोजना था। पंद्रहवें को देखते हैं। पंद्रहवें प्रश्न में फिर से गलत तलाशना है, यहाँ भी स्टेटमेंट दे रखे हैं। तो चार इसमें चार कथन दिए हुए हैं, चार विकल्प हैं आपके पास और ई वाला ऑप्शन है। अकबर ने पंद्रह में जजिया कर को समाप्त कर दिया था, पंद्रह में। और इसके बाद औरंगज़ेब का आप देख लीजिए, औरंगज़ेब ने सोलह में ध्यान से देखिएगा डेट, जजिया कर लगाया था। फर्रुख शियर ने 1713 में जजिया कर को समाप्त कर दिया था और बहादुर शाह ज़फ़र ने सवाई मिर्ज़ा राजा जयसिंह के अनुरोध पर हमेशा के लिए जजिया कर को 1720 में समाप्त कर दिया था। अब बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। तो इसे अगर आप ध्यान से देखें तो इसका डी वाला ही गलत मालूम होता है, क्योंकि 1720 में कहाँ से बहादुर शाह ज़फ़र, यहाँ आप समय देख रहे हैं, बहादुर शाह ज़फ़र तो एकदम अंतिम मुगल बादशाह रहते हैं और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में यही नेता घोषित कर दिए जाते हैं। तो ये इनका समय ही नहीं है। ये समय किसका है? ये मोहम्मद शाह रंगीला का समय, जिसने कि राजा जयसिंह को मिर्जा और सवाई की उपाधि देके, और आगे मिर्जा और सवाई की उपाधियाँ उन्हें पहले से भी प्राप्त थी, तो इसमें सवाई और मिर्जा की उपाधियों से जुड़ा हुआ प्रश्न नहीं है। हमें ये देखना है कि जजिया कर कौन समाप्त करता है। तो मोहम्मद शाह रंगीला ये जजिया को समाप्त करता है और ये हमेशा के लिए समाप्त करता है, ध्यान दीजिए। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सदा के लिए जजिया कर को किसने समाप्त किया था, तो ये आपको पता होना चाहिए, 1720 में मोहम्मद शाह रंगीला। इसके बाद प्रश्न संख्या 16 को देखिए, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको इसको अरेंज करना है। तो आराम शाह, रुकनुद्दीन फिरोज, इब्राहिम रुकनुद्दीन और शिहाबुद्दीन उमर, ये इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद के उत्तराधिकारी हैं। रजिया सुल्तान को अपदस्थ करने के लिए सब एक लाइन से लग जाते हैं। अब इसमें आप बताइए कि जो सोलहवां प्रश्न है, कौन सा इसमें से कालानुक्रम व्यवस्थित करके सही कोड होगा, कोडिंग की गई है। और इसमें अगर आप देखें तो 1210 में आराम शाह ये शासक बनता है और रुकनुद्दीन फिरोज का जो समय है वो 1236 है, इब्राहिम रुकनुद्दीन का समय है बारह सौ छियानवे, ये काफ़ी बाद का है, ध्यान दीजिएगा। और शिहाबुद्दीन उमर तो और बाद के हैं 1316। तो इसमें जो आप नाम देख रहे हैं उसके हिसाब से अरेंज करेंगे तो ए वाला ही सही होता है, यानी ये पहले से व्यवस्थित था। इसके बाद प्रश्न संख्या सत्रह को देखिए, पूछा गया कि निम्नलिखित मुस्लिम शासकों में से किसका शासनकाल सबसे लंबा था। तो इसमें आप ध्यान से देखें तो नासिरुद्दीन महमूद का ही सबसे लंबा दिखाई देता है, तेरह सौ चौरानवे से लेकर चौदह सौ बारह, बाकी जितने हैं उनका शासनकाल इनकी तुलना में छोटा था। अबू बकर शाह का नवासी से लेकर नब्बे तक रहता है तेरह सौ में, और बहराम शाह का बारह सौ चालीस से बयालीस तक ही रहता है, तो छोटा छोटा शासनकाल। इसके बाद अट्ठारहवें को देखते हैं, सैयद वंश के निम्नलिखित में से कौन से शासक ने सबसे कम वर्ष तक शासन किया था? मुबारक शाह, खिज्र खां, मोहम्मद शाह, आराम, आलम शाह, इसमें से कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। देखिए सैयद वंश का जो पूरा समय है ना, खिज्र खां को इसमें आप चुन लीजिए, सबसे कम समय तक ये शासन करता है। चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन ये सैयद डायनेस्टी का पूरा टाइम पीरियड रहता है। और खिज्र खां का इसमें समय चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्कीस तक का रहता है। बाकी जितने हैं उसका, उन सभी का समयकाल इससे ज़्यादा है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका बी वाला सही था। प्रश्न संख्या उन्नीस को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो मध्यकालीन नाम दिया है और जो संबंधित शहर है उनका नाम दिया है। तो करचिल कहा जाता था कुल्लू को, मतलब अभी हम कुल्लू के नाम से जानते हैं, उस समय मध्यकाल में इसका नाम रख दिया गया था करचिल। और तबर हिंद ये भटिंडा का पुराना नाम, मतलब मध्यकालीन नाम है। जालौन को कहा जाता था जाजनगर, और जयपुर के लिए अम्बेर, आमेर ये शब्द इस्तेमाल होता था। तो अब इसमें से आप बताइए सही कौन सा है? करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा। सही विकल्प ही सिर्फ आपको तलाशना था, तो सी वाले को पहले चुन लेते हैं और उसके बाद बाकी को देखते हैं। ये जाजनगर वाला जालौन ठीक लिखा हुआ है। करचिल ये कुल्लू के लिए इस्तेमाल होता था। दोस्तों इस प्रश्न को पढ़ने में थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, यहाँ पर यह बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, जैसा कि आप देख भी रहे हैं इतनी देर से स्क्रीन पर। तो माफी चाहूंगी, यहाँ पर मध्यकालीन नाम और संबंधित शहर दिया है, अब इसमें से आपको गलत की तलाश करनी है। तो ये जाजनगर और जालौन वाला जो ऑप्शन है ना, यही गलत है। हालांकि ये शब्द के हिसाब से मिलता जुलता समझ में आ रहा है, लेकिन जाजनगर उड़ीसा का नाम था, उड़ीसा हम तत्काल में जानते हैं और उस समय कहा जाता था जाजनगर। बाकी जितने हैं वो ठीक दिए हैं, करचिल का कुल्लू, तबर हिंद का आप जानते हैं भटिंडा, और आमेर जयपुर को कहा जाता था। तो ये सारे सही है, सी वाला गलत है। इसके बाद प्रश्न संख्या 20 को देखते हैं। मध्यकालीन नाम और संबंधित शहर दिया है, तो दौलताबाद ये आगरा से संबंधित है, मतलब आगरा का नाम, और खिजराबाद देवगिरी, अकबराबाद चित्तौड़, कोल अलीगढ़। अब इसमें आप देखकर बताइए सही सुमेलित कौन सा है, इसमें आपको सही की तलाश करनी है। तो करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। इसमें कोल और अलीगढ़ को मिला लीजिए, ये वाला, ये वाला सही है। बाकी दौलताबाद को देवगिरी कहा जाता था, देवगिरी का नाम बदलकर ही दौलताबाद रखा गया था, और खिजराबाद ये चित्तौड़ का नाम रख दिया गया, जबकि अकबराबाद आगरा और कोल को अलीगढ़ हम देख ही रहे हैं। तो इसमें से सिर्फ डी वाले को चुन लेंगे। इसके बाद इक्कीसवें प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को हराया था और बाबर ने घाघरा के युद्ध में किसको हराया था, ये आपको बताना है। दो चीजें, मतलब दो युद्धों के नाम दिए हैं, तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। चंदेरी के युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को हराया था कि चौसा के युद्ध में हराया था? बहुत बुरी पराजय थी। और ये जो 21 है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। घाघरा का युद्ध होता है दोस्तों, इसमें डी चुन लीजिए पहले। बैटल ऑफ चौसा और अफगान, अफगानों के साथ होता है बाबर का घाघरा का युद्ध। तो इसमें आप देखें बाबर ने अफगानों को हराया था पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा के युद्ध में, और चौसा का युद्ध होता है पंद्रह सौ उनतालीस में, शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। इसके बाद प्रश्न संख्या 22 को देखते हैं। गलत विकल्प का आपको चयन करना है, तो पानीपत का पहला युद्ध होता है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, ऐसा दिया है, और इसमें इब्राहिम लोदी हार जाता है। पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर ने हेमू को हराया था, इसमें परिणाम दिया हुआ है युद्धों का। और पानीपत का जो तीसरा युद्ध है उसमें अहमद शाह अब्दाली ने अफगानों को हराया था। पानीपत का तीसरा युद्ध जो है इसमें अहमद शाह अब्दाली ने इब्राहिम लोदी को हराया था, ऐसा दिया हुआ है। और उसके अलावा उपरोक्त में से कोई नहीं। अब इसमें से गलत विकल्प का आपको चयन करना है कुल मिलाकर, जो गलत कथन है या गलत इसमें मैचिंग की हुई है उसको आपको चुनना है। तो ई वाले को चुन लेंगे, इसमें ई वाले को पहले चुनते हैं और देखते हैं क्यों। तो देखिए पानीपत का जो पहला युद्ध है उसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था, कोई संदेह नहीं। और दूसरे वाले में अकबर ने हेमू को पराजित किया था, वो भी ठीक है। और पानीपत का जो तीसरा युद्ध था उसका परिणाम आप भी जानते हैं, ये अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। बहुत बुरी पराजय मराठों की होती है, उसके बाद मराठा शक्ति बिखर जाती है। तो इसमें से आप देख रहे हैं एक से ज़्यादा जो स्टेटमेंट है वो गलत है, और इसीलिए हम ई वाले को चुनते हैं। इसके बाद तेईसवें प्रश्न को देखिए, कहा जा रहा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो तालीकोटी, बन्नी हट्टी, राक्षसी तंगड़ी का युद्ध कहा जाता है इसको, कई सारे नाम हैं।
तो इसमें होता यह है कि विजयनगर साम्राज्य इसका पतन हो जाता है, वैभवशाली जो सभ्यता थी उसका अंत हो जाता है। ऐसा नहीं कि साम्राज्य खत्म हो गया, लेकिन उसका गुरूर खत्म हो गया। और प्लासी का पहला युद्ध जो है ये अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था इसमें, प्लासी का पहला युद्ध। और वांडीवाश के युद्ध में पुर्तगाली हार गए थे, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने मीर कासिम को सिर्फ हराया था। अब बताइए कि इसमें से सही सुमेलित कौन सा नहीं है, तेईसवें को ध्यान से देखिएगा। तो सी वाले को चुन लेते हैं। तालीकोटी के युद्ध में आप जानते ही हैं विजयनगर साम्राज्य का पतन हो जाता है, तो वो तो ठीक दिया है। सही सुमेलित जो नहीं है वो आपका सिर्फ सी वाला है इसमें। ये जो वांडीवाश का युद्ध दिया है, पुर्तगालियों की पराजय नहीं होती है, बल्कि फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच में ये युद्ध होता है और फ्रेंच इसमें हार जाते हैं और निर्णायक पराजय उनकी होती है, उन्हें भारत से अपना बोरिया बिस्तर समेटना पड़ता है। और ये तय हो जाता है कि फ्रेंच शक्ति जो है वो भारत पर शासन नहीं करेगी, बल्कि ब्रिटिश शासन करेंगे। और बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने मीर कासिम को सिर्फ अकेले नहीं हराया था, बाकी संयुक्त सेना भी थी, लेकिन मीर कासिम भी उसमें था। तो बाकी को हम गलत नहीं कह सकते, सिर्फ इसमें जो सी वाला ऑप्शन है उसी को चुनेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 24 को देखते हैं। यूसुफ आदिल शाह ने निम्नलिखित में से किस राज्य की स्थापना की थी और किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान बीजापुर राज्य को मुगल साम्राज्य में मिला दिया गया था? अब इसमें आप देखकर बताइए। तो यूसुफ आदिल शाह ने बीजापुर राज्य की स्थापना कब की थी? अठारह सौ, माफ कीजिए, चौदह सौ नवासी में की थी। ठीक है, चौदह सौ नवासी में ये बीजापुर राज्य की स्थापना करता है और सोलह सौ छियासी का जो समय है उसमें औरंगजेब के शासनकाल के दौरान बीजापुर राज्य का जो मुगल साम्राज्य में विलय किया गया है उसको हम देखते हैं। तो इसमें से हम करेक्ट आंसर किसको चुनेंगे? बी वाले को, बीजापुर और औरंगजेब। औरंगजेब के समय में ही ये मुगल साम्राज्य में विलय कर लिया जाता है। तो इतना हमने देखा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 25 को देखिए। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान गोलकुंडा राज्य को मुगल साम्राज्य में मिला दिया गया था और गोलकुंडा राज्य की स्थापना कब की गई थी वो भी आपको साथ में बताना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इसमें अकबर और 1515, औरंगजेब और 1514 दिया है। औरंगजेब और यहाँ आप देख रहे हैं औरंगजेब और 1512 की जो तारीख है, डी वाले ऑप्शन को चुनेंगे। कुतुब शाह के द्वारा गोलकुंडा राज्य की स्थापना की जाती है 1512 में और बाकी औरंगजेब को आप देख रहे हैं कि इसी शासन, इसी के शासनकाल के दौरान गोलकुंडा राज्य को मुगल साम्राज्य में मिला लिया जाता है। तो डी वाले ऑप्शन को चुना। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 26 को देखिए। निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को किस, यहाँ ध्यान से देखिएगा, किन दो राज्यों को किसी एक ही वर्ष में स्थापित माना जाता है? मतलब दो राज्यों की स्थापना एक ही वर्ष में हुई थी, तो कौन से राज्य हैं ये? बीदर और बीजापुर है, अहमदनगर और बरार है, बीदर और बरार है, अहमदनगर और बीजापुर है। इसमें आप देखकर बताइए। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी होगा। अहमदनगर राज्य की स्थापना, बी वाले ऑप्शन को चुन लीजिए। ये अहमदनगर और बरार है। अहमदनगर राज्य की स्थापना 1490 में होती है और बरार की भी स्थापना 1490 में। बीजापुर और बीदर जो है ये क्रमशः चौदह सौ नवासी और 1527 में स्टैब्लिश होते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 27 को देखिए। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान अहमदनगर राज्य को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था? पहले तो ये पूछा है आपसे। और निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान बरार राज्य को मुगल साम्राज्य में विलय कर लिया गया था? तो ये विलय पूछा है कि मुगल साम्राज्य में ये दोनों कब मिलते हैं, मतलब किसके शासनकाल में मिलते हैं।
तो प्रश्न संख्या 27 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। सी वाले को चुन लीजिए, शेर शाहजहां और अकबर के समय में। मतलब सोलह सौ तैंतीस की बात है, शाहजहां का शासनकाल होता है और अहमदनगर राज्य का मुगल साम्राज्य में विलय किया जाता है और पंद्रह सौ पंचानवे का समय है, अकबर के शासनकाल के दौरान बरार राज्य का मुगल साम्राज्य में विलय किया जाता है। तो सी वाले ऑप्शन को चुना। प्रश्न संख्या अट्ठाईस को देखते हैं। पाटलिपुत्र निम्नलिखित में से कौन से राजवंश की राजधानी नहीं रही है? पाटलिपुत्र पर बहुत सारे राजवंशों ने शासन किया है, तो शुंगों की राजधानी नहीं, कण्वों की राजधानी नहीं, कुषाणों की नहीं, गुप्तों की नहीं, किसकी नहीं रही है? तो अट्ठाईसवें प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा। ये कुषाणों की राजधानी कभी नहीं रही, हालाँकि कुषाणकालीन सिक्के यहाँ से मिलते हैं, लेकिन कुषाणों की राजधानी ये कभी नहीं रही। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनतीस को देखिए। पेनुकोंडा निम्नलिखित में से कौन से राजवंश की राजधानी थी? तो ध्यान से देखिए, ये अरवीडू राजवंश की राजधानी थी। विजयनगर साम्राज्य से ही संबंधित ये सारे राजवंश हैं, संगम, सालुव, तुलुव और अरवीडू। तो अरवीडू राजवंश की राजधानी पेनुकोंडा। डी वाले ऑप्शन को चुना, आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या तीस को देखिए। राजवंश और राजधानियाँ यहाँ इकट्ठे दे रखी हैं। अब आपसे पूछा जा रहा है सही सुमेलित कौन सा है, तो गढ़वाल राजवंश की राजधानी कन्नौज थी, चौहानों की राजधानी अहिनवाड़ थी, परमारों की राजधानी अजमेर थी, अजय मेरू इसको कहा जाता था, और सोलंकी राजवंश की राजधानी धार नगरी थी। अब इसमें आप देखकर बताइए कि सही कौन सा है। तो सही इसका केवल ए वाला है, गढ़वालों वाला, कन्नौज इनकी राजधानी थी, बाकी चौहानों की राजधानी अजमेर थी, परमारों की राजधानी धारा थी और सोलंकियों की राजधानी अहिनवाड़ थी। तो सब कुछ उल्टा सीधा दिया है, सिर्फ ए वाला जो है वही सही है। इसके बाद इकतीसवें प्रश्न में फिर से एक बार डायनेस्टी और फाउंडर्स का नाम आ गया है, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो राजवंश में देखिए कदम्ब राजवंश है, कारकोट है, सही सुमेलित कौन सा है ये आपको बताना है। तो कदम्ब की स्थापना चंद्रदेव, कारकोट की स्थापना मयूर शर्मन, उत्पल राजवंश की अवंतीवर्मन और गढ़वालों की दुर्लभवर्धन। बताइए सही कौन सा है? करेक्ट मैच आपको इसमें से चुनना है। करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा, सिर्फ एकमात्र जो सी वाला है वही उत्पल वाला इसमें सही दिया है। बाकी जितने ऐसे कदम्ब राजवंश जो है इसको मयूर शर्मन ने स्थापित किया था, न कि चंद्रदेव ने। कारकोटों को दुर्लभवर्धन ने स्थापित किया था और उत्पल राजवंश का तो आप देख ही रहे हैं अवंतीवर्मन, गढ़वाल राजवंश के चंद्रदेव संस्थापक थे। इसके बाद प्रश्न संख्या बत्तीस को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो वाकाटक वंश का संस्थापक विंध्य शक्ति था, राष्ट्रकूटों की स्थापना दंतीदुर्ग ने की थी, बादामी के जो चालुक्य थे उनको जयसिंह प्रथम ने बसाया था और चालुक्य जो बेंगी वाले थे उनके संस्थापक थे विष्णुवर्धन। बताइए कि इसमें से सही सुमेलित कौन सा नहीं है। बत्तीसवें प्रश्न को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका ई हो जाएगा। और ई वाले को हमें क्यों चुनना पड़ रहा है, तो आप देखिए वाकाटक वंश की स्थापना विंध्य शक्ति के द्वारा की गई थी, ठीक बात है। राष्ट्रकूटों की स्थापना दंतीदुर्ग के द्वारा, मतलब वही संस्थापक था। चालुक्य जो बादामी वाले थे वो जयसिंह प्रथम के सौजन्य से स्थापित हुए थे और विष्णुवर्धन ने। तो इसमें आप देख रहे हैं कि जितने हैं वो सभी सही हैं। तो उपरोक्त में से कोई नहीं वाला विकल्प हमने इसीलिए चुना है कि उपरोक्त में से कोई भी जो है वो गलत नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तैंतीस को देखिए। निम्नलिखित में से कौन सी घटना गुरु गोविंद सिंह जी से संबंधित नहीं है? तो खालसा पंथ की स्थापना इनके द्वारा नहीं हुई थी, या धर्म प्रसार के लिए बाईस गद्दियों की स्थापना इन्होंने नहीं की थी, या पाहुल प्रणाली को इन्होंने शुरू नहीं किया था, या कृष्णावतार तथा जफरनामा नहीं रचा था। कौन सा गुरु गोविंद सिंह से जुड़ा हुआ नहीं है?
तो इसका बी हो जाएगा। देखिए ये तो जो 22 गद्दियों की स्थापना है ना, ये अमरदास जी के द्वारा की गई थी। सिखों के गुरु थे अमरदास, बताइएगा कौन से नंबर के ये गुरु थे और 22 गद्दियों की स्थापना ये करते हैं। तो ये गुरु गोविंद सिंह का काम नहीं है, बी वाले को इसमें से बाहर कर दीजिए। इसके बाद प्रश्न संख्या चौंतीस को देखिए। निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु ने अकाल तख्त की स्थापना की थी और किस सिख गुरु की अल्पवयस्क अवस्था में चेचक से मृत्यु, चेचक एक महामारी हुआ करती थी उस समय, तो चेचक से मृत्यु हो जाती है। इसमें आप जोड़े जो सिख गुरुओं के नाम दिए हैं जोड़े में, उसको देख रहे हैं। प्रश्न संख्या चौंतीस को ध्यान से देखें, इसका डी हो जाएगा। गुरु हरगोविंद सिंह के द्वारा, डी वाले को चुन लीजिए, हरगोविंद सिंह जी के द्वारा अकाल तख्त की स्थापना की जाती है। और गुरु हरकिशन जो है ये ऐसे सिख गुरु रहते हैं जिन्हें कि कम आयु में ही चेचक होती है और ये सिधार जाते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या पैंतीस को देखते हैं, कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो गुरु अमरदास जो है इन्होंने लवन नाम की एक विवाह पद्धति सिखों में प्रचलित करके हिंदुओं से इन्हें अलग करने का प्रयास किया। और गुरु रामदास जो है ये अमृतसर नाम के एक जलाशय, सर मतलब सरोवर होता है, अमृत मतलब आप जानते हैं, तो अमृत का तालाब, ये जलाशय अमृतसर शहर इसी नाम से बसा हुआ है, तो इसकी स्थापना की। गुरु गोविंद सिंह ने गुरु ग्रंथ साहब का संकलन करने का काम किया और गुरु हरगोविंद सिंह जो है ये सिखों को लड़ाकू दस्ते में तब्दील करने में विश्वास करते थे। तो अब इसमें आप बताएं कि सही सुमेलित कौन सा नहीं है। प्रश्न संख्या पैंतीस सी वाला जो है इसमें से आप चुन लीजिए। गुरु गोविंद सिंह का जो गुरु ग्रंथ साहब का संकलन दिया हुआ है वो इसमें गलत है। गुरु अर्जुन देव के द्वारा गुरु ग्रंथ साहब का संकलन किया गया था, यानी कंपाइलेशन का काम किसने किया था? ये अर्जुन देव ने किया था, गुरु गोविंद सिंह ने नहीं। तो इसमें से हम सी वाले ऑप्शन को बाहर कर लेते हैं जो कि गलत है। प्रश्न संख्या छत्तीस को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित दिया हुआ है? सही सुमेलित जो है वही आपको खोजना है। तो मुगल प्रशासन से संबंधित शब्द है, मतलब दिया है। मुस्तौफी जो है ये समाचार संवाददाता होता था। मुशरिफ जो था ये महालेखा परीक्षक कहा जाता था, यानी अकाउंट ऑडिटर जनरल होता था असल में। और वाकिया ये नवीस जो था ये राजस्व सचिव होता था, रेवेन्यू सेक्रेटरी। और मीर तोजक जो था ये समारोहों को देखता था, यानी मास्टर ऑफ सेरेमनीज होता था। तो बताइए कि इसमें से कौन सा सही मैच कर रहा है। प्रश्न संख्या छत्तीस और छत्तीसवें का जो करेक्ट आंसर है ध्यान से देखिएगा क्या होगा इसमें से। इसका डी वाला हो जाएगा, एकमात्र मीर तोजक वाला जो दिया है वही सही है। डी वाले को चुन लेते हैं, बाकी को देख लेते हैं। मुस्तौफी जो था ये महालेखा परीक्षक होता था, मुशरिफ जो था ये राजस्व सचिव होता था, और वाकया नवीस को तो आप जानते हैं ये वाकया सुनाने का यानी समाचार सुनाने का काम करता था। प्रश्न संख्या सैंतीस को देखते हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। हजार खंभा मंदिर ये चालुक्य राजवंश के सौजन्य से स्थापित करवाया गया था। इसके साथ साथ बृहदेश्वर मंदिर चोल राजवंश के द्वारा, हजारा राम मंदिर जो है ये विजयनगर राजवंश के सौजन्य से, और रामप्पा टेम्पल जो है ये काकतीयों से जुड़ा हुआ था। तो आप बताएं गलत कौन सा है? गलत इसका ए वाला है। हजार खंभा मंदिर जो दिया है ना ये चालुक्यों से नहीं बल्कि काकतीयों से जुड़ा हुआ था। और रामप्पा वाला रुद्रेश्वर रामप्पा टेम्पल आप अभी चर्चा में भी था सुनते हैं, तो ये भी काकतीय वंश के द्वारा ही स्थापित करवाया गया था। तो इसमें जितने भी दिए हुए हैं वो सभी सही है, सिर्फ ए वाला जो है वो गलत है, चालुक्य नहीं बल्कि काकतीय होगा। प्रश्न संख्या अड़तीस को देखते हैं, कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? तो गौड़ जो है ये बाजार और वाणिज्यिक केंद्र हुआ करते थे। नेताल कृषक को कहा जाता था। नगरम जो शब्द था ये अनिवार्य श्रम के लिए इस्तेमाल होता था। और इरिविपातन ये जो शब्द था ये व्यापारिक कस्बों के लिए इस्तेमाल होता था, जो कि प्रोटेक्टेड होते थे, संरक्षित होते थे। तो बताइए कि ये चोल काल से संबंधित जो शब्दावलियां दे रखी हैं इसमें से सही कौन सा है?
प्रश्न संख्या अड़तीस इसका डी चुन लीजिए, केवल जो इसमें इरवी पातन दिया हुआ है वही वाला सही है, बाकी जितने हैं वो सब गड़बड़ है। गौड़ शब्द जो है ये कृषक के लिए इस्तेमाल होता था, नेताल जो है ये अनिवार्य श्रम को कहा जाता था, और नगरम शब्द जो है ये बाजार और वाणिज्यिक केंद्र के लिए इस्तेमाल होता था, तो बाकी जितने हैं वो गड़बड़ है। प्रश्न संख्या उनतालीस को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? तो उलूकुड़ी जो है ये स्वर्ण मुद्रा होती थी, पेरुदन जो है ये सर्वोच्च अधिकारी को कहा जाता था, ये चोलों के ही समय से संबंधित है, ध्यान दीजिएगा। और सिरुतरम जो है ये किराए के किसान होते थे, भाड़े के किसान होते थे। कासु ये कनिष्ठ अधिकारी के लिए शब्द इस्तेमाल होता था। अब इसमें से आप देखकर बताएं, तो देखिए इसका अगर ध्यान से देखा जाए तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। जो उलूकुड़ी शब्द है ये किराए के किसानों के लिए इस्तेमाल होता था, भाड़े के ये फार्मर्स होते थे, टेनेंट फार्मर्स होते थे, मतलब ये अपना लगान देने का काम करते थे, कभी-कभी इनसे बेगारी भी करवाई जाती थी, हालांकि वो अलग-अलग समय की बात है। पेरुदन जो है ये सर्वोच्च अधिकारी जो हाईएस्ट ऑफिशियल्स होते थे उनके लिए इस्तेमाल होता था, सिरुतरम कनिष्ठ अधिकारी के लिए, कासु स्वर्ण मुद्रा के लिए। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, ये सही दिया है, बाकी जितने हैं वो गड़बड़ है। प्रश्न संख्या चालीस को देखते हैं। चालीसवें क्वेश्चन में कहा गया कि किस शब्द का प्रयोग चोल काल में न्याय के शाही दरबार के लिए किया जाता था। न्याय का शाही, शाही दरबार जो होता था उसके लिए इस्तेमाल होने वाला शब्द, और उसके साथ साथ ऐसा शब्द आपको ढूंढना है जो कि चोलों के समय में शिल्पकारों के रिहायशी आवास के लिए इस्तेमाल किया जाता था, मतलब शिल्पकारों का रहने का स्थान उसको क्या कहते थे और न्याय का शाही दरबार जो था उसको क्या कहते थे, ये दोनों चीज़ आपको बतानी है। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो इसका सी वाला ऑप्शन परफेक्ट दिखाई देता है। धर्मासन कहा जाता था न्याय के दरबार को और कम्मन छेरी कहा जाता था शिल्पकारों के आवास को। प्रश्न संख्या इकतालीस को देखते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने दीवाने अनजरात को दीवाने अर्ज से अलग कर दिया? और दीवाने उनजरात जो था ये क्या था असल में? अनजरात उनजरात ये प्रोनाउंसिएशन का फर्क है। अब इसमें आप बताइए, ये जो उनजरात था या अनजरात था, ये जैसा आप उच्चारण करेंगे वैसा इसका शब्द निकलेगा। तो ये किससे संबंधित था, मतलब ये था क्या असल में, और किसके द्वारा इसे दीवाने अर्ज से अलग कर दिया गया? तो शासक का नाम भी साथ में बताना है। और इसीलिए 41 जो है इसका राइट आंसर क्या होगा? डी होगा। बलबन के द्वारा ये काम किया जाता है। ये जो दीवाने अर्ज था यानी सैन्य विभाग, उससे वित्त विभाग को इसने सेपरेट कर दिया। और ये असल में क्या था? वित्त विभाग ही था, दीवाने अनजरात या उनजरात। तो इसमें से डी वाले ऑप्शन को चुनते हैं, बलबन और फाइनेंस डिपार्टमेंट। प्रश्न संख्या बयालीस को देखिए। निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। दिल्ली सल्तनत से संबंधित शब्दावली है, तो दीवान विजारत ये वित्त विभाग जिसका प्रमुख वजीर होता था उसके लिए इस्तेमाल होता था, मतलब ये विभाग का नाम। और मुस्तौफी मुमालिक जो था ये नौकाओं का नियंत्रक होता था। खाजिम कहा जाता था महालेखाकार को, और अमीर बहार जो शब्द है ये कोषाध्यक्ष के लिए इस्तेमाल होता था। तो अब इसमें आपको बताना है कि सही विकल्प कौन सा है। बयालीसवें प्रश्न को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका ए होगा। इसमें दीवान विजारत वाला जो दिया है वो सही है, वित्त विभाग, ठीक है, और विजारत यानी वजीरों से संबंधित, तो इसमें ए वाले ऑप्शन को हमने बाहर कर लिया। बाकी जितने हैं देखिए, मुस्तौफी मुमालिक जो था ये महालेखाकार होता था, खाजिम कोषाध्यक्ष और अमीर बहार नौकाओं का नियंत्रक। तो इस हिसाब से इसको अरेंज करना था, तो ए वाले को चुना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, 43 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन से शब्द का प्रयोग विजयनगर साम्राज्य में कर के रूप में नहीं किया जाता था? तलारा है, कड़मल है, इराई है, वराई है, ये सारे शब्द हैं।
तो तलारा जो है ये चौकीदार को कहा जाता था। बाकी जितने भी आप नाम देख रहे हैं ना, वो डिफरेंट टाइप के टैक्सेस थे। तो इसमें से आप किसको बाहर करेंगे? तलारा को। ये चौकीदार के लिए इस्तेमाल होने वाला शब्द था। तलार कहा जाता था असल में। और इसके बाद प्रश्न संख्या चौवालीस, यहाँ आप एक बड़ा सा क्वेश्चन देख रहे हैं, जो कि ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन दो प्रश्न इसमें जुड़े हुए हैं असल में। तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विजयनगर साम्राज्य में भू राजस्व विभाग के लिए इस्तेमाल होता था और कौन सा शब्द विजयनगर साम्राज्य में लेखपाल के लिए इस्तेमाल होता था? तो भू राजस्व विभाग के लिए आपको शब्द खोजना है और लेखपाल के लिए, और ध्यान देना है कि ये विजयनगर काल की बात हो रही है। तो प्रश्न संख्या चौवालीस, इसका बी हो जाएगा। देखिए, अथावने शब्द जो है ये भूमि राजस्व विभाग यानी लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लिए इस्तेमाल होता था और महानायकाचार्य ये राजा और गाँव के बीच में संपर्क बनाने वाला अधिकारी होता था। कार्निकम कहा जाता था लेखपाल को और रायसानी कहा जाता था राजा के दर्ज मौलिक आदेश को। ये शब्द जितने भी आप देख रहे हैं ना, ये शब्द हैं और इसीलिए इसमें से हम करेक्ट आंसर किसको चुनेंगे? बी वाले को चुनेंगे। कार्निकम जो शब्द है ये लेखपाल के लिए इस्तेमाल होता था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 45 को देख लेते हैं। 45 में आपसे कहा जा रहा है कि किताबुल तवारीख पुस्तक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है और कौन प्रख्यात फारसी कवि थे, उनका नाम भी साथ में आपको चुनना है। और क्वेश्चन नंबर 45 का करेक्ट आंसर सी होगा। अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा किताबुल तवारीख को लिखा गया है। और इसमें से आप पहले सी वाले ऑप्शन को चुन लीजिए। यहाँ जो सी वाला ऑप्शन है, नज़ीरी, नज़ीरी जो थे ये प्रख्यात फारसी कवि थे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 46 को देखते हैं। सी वाला ऑप्शन इसमें सही है, ध्यान दीजिएगा। प्रश्न संख्या 46 में पूछा जा रहा है कि अकबर के द्वारा तीर्थ यात्रा कर को कब समाप्त किया गया। अब ये एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है। डेट अगर, अगर आपको पता है तभी आप चुन सकते हैं। तो पंद्रह की तारीख है। अकबर के द्वारा जितने सुधार के काम किए गए हैं ना, उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। सैंतालीसवें क्वेश्चन में आपसे फिर से पूछा गया, अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त किया था। अब यहाँ भी तारीख ही पूछी गई है, तो आप जानते हैं कि पंद्रह में ये समाप्त किया गया था। कभी कभी क्या होता है कि अकबर के द्वारा जितने भी काम किए गए हैं, मतलब सुधार वाले काम किए गए हैं, उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करने के लिए कहा जाता है कि पहले कौन सा काम किया गया, बाद में कौन सा काम। इसके बाद अड़तालीसवें क्वेश्चन को देखिए। प्रसिद्ध फारसी चित्रकार जिनका नाम था सैयद अली तबरेजी, निम्नलिखित में से किल, किस मुगल शासक के साथ भारत आए थे? ये नाम इनका ध्यान दीजिएगा, सैयद अली तबरेजी। और इन्होंने निम्नलिखित में से किसने हजरत आला की उपाधि को धारण किया था? दो क्वेश्चन है, दोनों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है और इसे आप ध्यान से देखें। तो सैयद अली तबरेजी किसके साथ भारत आए थे, बताइए। अड़तालीसवां क्वेश्चन, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें हो जाएगा, ध्यान से देखें, ये हुमायूं के साथ भारत आते हैं और शेर शाह सूरी ने हजरत आला की पदवी को धारण किया था, तो ये हुमायूं और शेर शाह की बात है और इसीलिए हम सी वाले को चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या उनचास में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसे अमीर अकबर की उपाधि दी गई थी? अमीर अकबर की उपाधि किसको दी गई थी? ये हाजी इब्राहिम की उपाधि थी, ख्वान मीर की उपाधि थी, हुमायूं की या फिर शेर शाह सूरी की? तो अमीर अकबर की जो उपाधि है ये हुमायूं ने प्रदान की थी ख्वादमीर को। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? बी होगा। और ये भी पूछा जा सकता है किसने दी थी, तो हुमायूं आप याद रखेंगे, इसीलिए दोनों दे दिया है ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। हुमायूं के द्वारा ख्वादमीर को ये उपाधि दी गई थी, ये ध्यान दीजिएगा। तो इसमें जो पूछा गया है उसके अनुसार बी वाला उत्तर सही है। इसके बाद पचासवें क्वेश्चन को देखिए। इब्न हरकरन ने रामायण का अनुवाद किया था। रामायण का किस भाषा में अनुवाद किया था वो आपको इसमें से चुनना है। ये पश्तो में किया गया था, पर्सियन यानी फारसी में किया गया था, उर्दू में किया गया था या ईरानी भाषा में किया गया था। करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका बी हो जाएगा। फारसी में ये ट्रांसलेशन किया जाता है, पर्सियन यहाँ पे जो है उसको आप चुन लेंगे। इसके बाद प्रश्न संख्या इक्यावन में कहा जा रहा है कि रमजनामा, रज्मनामा असल में ये किस हिंदू महाकाव्य का फारसी अनुवाद है। कभी कभी ये पूछा जाएगा कि महाकाव्य नाम दे दे आपको, मतलब किसी भी महाकाव्य का नाम दे दे और उसके अनुवाद की हुई किताब का नाम दे दे और पूछा जाए कि कौन सी भाषा का अनुवाद है, तो भाषा भी पूछी जा सकती है, तो ध्यान दीजिएगा। ये पर्सियन ट्रांसलेशन है रज्मनामा और कौन से हिंदू महाकाव्य का है ये आपको बताना है। और किस मुगल शासक ने सिजदा नाम की जो फारसी परंपरा थी सजदा, उसको समाप्त कर दिया, बताइए कौन सा है। तो इसमें सजदा परंपरा जो थी इसको समाप्त करने का काम कौन करेगा? कोई रूढ़िवादी शासक करेगा? तो औरंगजेब एक रूढ़िवादी शासक था, उसे आप चुन सकते हैं। बाकी जो है उसे आप देखें तो रज्मनामा कहा जाता था महाभारत को, महाभारत का ये फारसी अनुवाद था और इसीलिए हम करेक्ट आंसर चुनेंगे इसका डी वाला। देखिए सजदा की जो उपाधि है ये फारसी रिवाज था और औरंगजेब को हम चुन सकते थे, लेकिन उसने बाद में इस पर कड़ाई से प्रतिबंध लगाया। ये इस पर जो पहली पाबंदी है वो शाहजहां के समय में लगती है। बाद में आप सुनते हैं कि सिजदा और पैबोस जैसी जो प्रथाएं हैं उनको बंद कर दिया जाता है और दरबार में संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। तमाम जो इस्लाम विरोधी चीज़ें हैं उनको तत्काल रोक दिया जाता है। तो औरंगजेब के समय में बड़े पैमाने पर होता है और कठोरता से, लेकिन ये काम शाहजहां के ही समय में हुआ था, तो उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, डी वाले ऑप्शन को चुन लिया। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या बावन को देखते हैं। अकबर के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी भाषा उसके दरबार की राजकीय भाषा हुआ करती थी और निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसका वर्णन संस्कृत ग्रंथ सर्वदेश वृतांत संग्रह में किया गया है? अब बताइए, इसमें भाषा और शासक का नाम आपको चुनना है। तो बावनवा क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है और इसमें करेक्ट आंसर होगा इसका बी, फारसी भाषा उसके दरबार की राजकीय भाषा थी। अकबर के दरबार में राजकीय भाषा क्या थी? फारसी थी। और अकबर का पूरा वृतांत हमें सर्वदेश वृतांत संग्रह में दिखाई देता है। तो फारसी और अकबर को चुनना है और बी वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट किया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तिरपन। दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था, मतलब कौन से सुल्तान का था, और दिल्ली सल्तनत का अंतिम तुर्की सुल्तान कौन था, ये भी आपको बताना है। अब इसमें आप देखिए तो सबसे बड़ा साम्राज्य मोहम्मद बिन तुगलक के समय में था और सबसे एक तरह से गैर जिम्मेदारी के साथ शासन मोहम्मद बिन तुगलक ने ही किया था। जब मन होता था, जो मन होता था वो फैसला लेता था, भले ही वो समय के हिसाब से सही ना हो। उसके अंदर योग्यता की कमी नहीं थी, लेकिन निर्णय लेने की जो क्षमता थी वो उसके अंदर कमजोर थी। तो फिलहाल करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। कुल तेईस प्रांतों में पूरा सब पूरा जो बड़ा सा साम्राज्य था वो विभाजित था इसमें मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। तो ए वाले ऑप्शन को चुना और नासिरुद्दीन महमूद जो था ये अंतिम तुर्की सुल्तान था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौवन को देखिए। जौनपुर की स्थापना निम्नलिखित में से किस मुगल शासक की स्मृति में की गई थी और किसने जौनपुर की स्थापना की ये भी आपको बताना है। तो जौना खां की स्मृति में की गई थी जौनपुर की स्थापना। अब पहचानिए जौना खां कौन था। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और इसीलिए हम डी वाले को चुनते हैं। उनका चचेरा भाई था जौना खां, मोहम्मद बिन तुगलक, उसी की याद में ये नगर बसाया जाता है तेरह सौ उनसठ ईस्वी में। और ये दिल्ली सल्तनत के पूर्वी प्रांत की राजधानी और पूर्व का सिराज भी इसको कहा जाता था, तो मध्यकालीन शिक्षा का केंद्र। फिलहाल डी वाले ऑप्शन को चुन लिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचपन को देखिए।
किसने सुल्तानगढ़ी का मकबरा बनवाया था, कौन से शासक के द्वारा बनवाया गया था वो आपको बताना है, और सुल्तानगढ़ी का मकबरा कब बनवाया गया था ये भी आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 55 का करेक्ट आंसर इसमें ए हो जाएगा, इल्तुतमिश। ये जो सुल्तानगढ़ी का मकबरा है, पहली चीज़ तो ये दिल्ली में है, और सुल्तान इल्तुतमिश ने अपने बेटे की याद में इसको बनवाया था। बेटे का नाम था नासिरुद्दीन महमूद, उसकी याद में ये बनवाता है 1231 में, और ये सबसे पहला इस्लामिक मकबरा माना जाता है। और इल्तुतमिश को मकबरा शैली का इसीलिए जनक भी कहा जाता है क्योंकि शुरुआत वहीं से होती है। तो करेक्ट आंसर इसका ए वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छप्पन को देखते हैं। छप्पनवें में कहा जा रहा है कि पांड्य साम्राज्य जो था दक्षिण भारत में, उसको दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किस वंश में मिला लिया गया? गुलाम वंश में मिला लिया गया या फिर खिलजी में, तुगलक में, लोधी में, किसमें इसको मर्ज कर लिया गया? तो पांड्य साम्राज्य जो था इसको खिलजी वंश में अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति था मलिक काफूर, जो कि उसका अंग सेवक भी था, तो उसके द्वारा दक्षिण विजय के दौरान अपने साम्राज्य में मिला लिया गया। तो इसमें आप आ, किसको चुनेंगे? जो खिलजी वंश है उसको चुनेंगे, बी वाला जो ऑप्शन है, ये आ, पूछा जा सकता है कि कौन से शासक के शासनकाल में, तो आपको अलाउद्दीन खिलजी का नाम पता होना चाहिए। प्रश्न संख्या सत्तावन को देखिए, दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किस वंश के शासनकाल के दौरान दीवान अमीर कोही विभाग की स्थापना की गई थी? ये कौन सा वंश था जिस समय ये विभाग स्थापित किया जाता है, और यह विभाग किससे संबंधित है, मतलब इसमें क्या काम होता था? तो 57 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। ये मोहम्मद बिन तुगलक के समय में कृषि विस्तार और सुधार के लिए चलाए जाने वाला डिपार्टमेंट था, और इसमें सी वाले ऑप्शन को आप चुन लीजिए। तुगलक डायनेस्टी, शासक का नाम पूछ सकता है तो आप एमबीटी को चुनेंगे, और दीवान अमीर कोही की स्थापना इसी के चलते होती है, और इसका जो प्रधान होता था उसको अमीर कोही कहा जाता था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 को देखिए। 58 में आपसे पूछा जा रहा है कि किस मुगल शासक ने हजार सितूर मंदिर का निर्माण करवाया था और इस शासक ने सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी। मतलब आपको इसमें से नाम चुनने पड़ेंगे। तो 58 जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। यहाँ पर आप अलाउद्दीन खिलजी को चुनेंगे, ठीक है, डी वाले ऑप्शन को हमने चुना। और ये हजार सितूर यानी हजार स्तंभों वाला महल जो है ये 1303 में बनवाया जाता है। इसके बाद प्रश्न संख्या उनसठ को देखिएगा, 59, इसमें आपको कहना है, कहा गया है कि नीचे दिए गए वाक्य से संबंधित सही विकल्प का चयन करिए। तो प्रश्न कुल मिलाकर पूछा गया है कि एक मुगल शासक ने दिल्ली में अलाई दरवाजा बनवाया था और वो दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान भी था। तो अब बताइए ऐसा शासक कौन था इसमें से? मध्यकालीन शासकों की बात हो रही है। प्रश्न संख्या उनसठ को आप देख रहे हैं। करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई दरवाजा बनवाया था, आप जानते हैं, और ये दक्षिण भारत पर हमला करने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान था। इसकी महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा थी। ये तो चाहता था कि ये विश्व विजय करे, सिकंदर जैसे अपने आप को बनाना चाहता था, लेकिन इसके शुभचिंतक सलाह देते हैं कि पहले भारत को कंट्रोल में करिए, उसके बाद दुनिया को देखिएगा। तो इसलिए ये पहले भारत विजय का सपना साकार करने के लिए निकल पड़ता है। इसके बाद साठवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए। इसमें कहा जा रहा है कि राज्य प्राकृतिक संसाधनों से सिंचित भूमि को उपज का कितने प्रतिशत कर के रूप में एकत्रित करता था।
मतलब प्राकृतिक साधनों से सिंचित जमीन जो थी वहाँ से उपज का कितना परसेंट लिया जाता था, और राज्य कृत्रिम साधनों से सिंचित भूमि से उपज का कितना प्रतिशत कर के रूप में एकत्रित करता था। उस्र कर जो होता था, उस्र कर के बारे में आपने सुना है, तो उससे संबंधित ये क्वेश्चन है। अब इसमें दोनों जोड़ा दिया हुआ है, मतलब परसेंटेज दे रखे हैं, शेयर दिया हुआ है, आप बताइए कौन सा होगा। तो ये जो साठवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर ए होगा। उस्र जो कर होता था ना, ये मुसलमानों से लिया जाने वाला जमीन का टैक्स होता था और इसमें ज़मीन के जो प्राकृतिक संसाधन होते थे उनके द्वारा सिंचाई इत्यादि होती थी, तो उपज का दस प्रतिशत हिस्सा ले लिया जाता था और कृत्रिम संसाधनों से अगर सिंचाई होती थी तो उपज का पाँच प्रतिशत भाग जो है वो राज्य लेता था। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका ए हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकसठ को देखिएगा। इसमें कहा जा रहा है कि प्रशासनिक रूप से इक्ता की स्थापना निम्नलिखित में से कौन से शासक के द्वारा की गई वो बताइए, और इक्ता जो शब्द है वो किस भाषा का है ये भी बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इक्ता की स्थापना आप जानते हैं इल्तुतमिश के द्वारा ये पहले की गई थी और ये अरबी शब्द है जिसका मतलब होता है जमीन, और जमीन से जमींदार यानी इक्तेदार। तो करेक्ट आंसर इसका सी वाला हुआ। इसके बाद प्रश्न संख्या बासठ को देखिए। बाजार नियंत्रण व्यवस्था को लागू करने के द्वारा लागू करने के लिए किसके द्वारा दीवान रियासत नाम का एक विभाग स्थापित किया गया था? ये बाजार नियंत्रण के लिए चलाया जाने वाला विभाग था। तो ये किसके द्वारा स्टैब्लिश किया गया था आप बताएं, अकबर, औरंगजेब, इल्तुतमिश या फिर बलबन। 62 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका ई होगा। जानते हैं आपकी बाजार नियंत्रण की जो प्रणाली है इसको सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने इंप्लीमेंट किया था और बाजार व्यवस्था पे काफ़ी कड़ा अंकुश भी लगाया था। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका ई हो जाएगा। शहनाई मंडी और तमाम चीज़ें करते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या बासठ को देखिए। यहाँ पर आपको तारीख बतानी है कि इस तारीख में कौन से लोदी ने, लोदी डायनेस्टी के किस शासक ने राजस्थान के शासकों पर अपने अधिकार को सुरक्षित रखने और व्यापारिक मार्गों पर अपना कंट्रोल बनाए रखने के उद्देश्य से आगरा शहर की स्थापना की। सीधे सीधे नहीं पूछा है कि किसने आगरा शहर की स्थापना की, क्योंकि ये आपको बता दिया गया है प्रश्न में, आपको क्यों किया गया स्थापना ये बताया गया है। अब बताना है कि किसके द्वारा की गई और कब की गई। तो सिंपल है इसमें, ये तो आप बता ही सकते हैं पंद्रह सौ चार में की गई थी और सिकंदर लोदी जो है वो ये स्थापना करता है। और उद्देश्य आप देख लीजिए, व्यापारिक मार्गों पर नियंत्रण स्थापित करना और अपना जो कंट्रोल है वो बनाए रखना। तो पंद्रह सौ तीन और माफ़ कीजिए पंद्रह सौ चार और सिकंदर लोदी को हम चुनते हैं। करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा, ए वाला हो जाएगा। इसके बाद चौंसठवें क्वेश्चन को देखिए। नीचे दिए गए वाक्य से संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो एक मुगल शासक जिसने कि बादलगढ़ का किला बनवाया था और पंद्रह सौ छह में आगरा को अपनी राजधानी भी बना लिया, ये कौन था बताइए। तो चौंसठवें क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका बी होगा। बादलगढ़ का किला आगरा में सिकंदर लोदी के द्वारा बनवाया गया था और पंद्रह सौ छह में ये आगरा को अपनी राजधानी भी बना लेता है। तो बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। सिकंदर लोदी को अभी पीछे भी हमने देखा है। पैंसठवें प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से किसने दास विभाग की स्थापना की थी और हिसार और फिरोजाबाद शहर इन्हीं के द्वारा स्थापित किए गए थे, ये कौन शासक था? तो पैंसठवें को आप देखें, इसका करेक्ट आंसर इसमें ई होना चाहिए क्योंकि हमें कुछ भी काम का नहीं दिख रहा है। फिरोज शाह तुगलक ने दास विभाग की स्थापना करवाई थी और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा ही हिसार और फिरोजाबाद भी स्टैब्लिश करवाया गया था। तो इसमें कहीं ऑप्शन है ही नहीं है, तो ई वाले को चुनते हैं। छाछठवें को देखिए, निम्नलिखित में से किस शहर का नाम बदलकर खिजराबाद कर दिया गया और बाद में इसे नाम दिया गया खिजराबाद? तो बताइए, शहर का नाम और शासक का नाम आपको बताना है। छाछठवां, सी वाला हो जाएगा। 1303 में चित्तौड़ पर विजय पाने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने अपने पुत्र खिज्र खां के नाम पे चित्तौड़ का नाम खिजराबाद कर दिया। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका सी हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, कभी कभी तारीख भी पूछी जा सकती है। प्रश्न संख्या सड़सठ को देखें। इब्न बतूता निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल के दौरान 1333 में मोरक्को से भारत आया था? और निम्नलिखित में से किस शताब्दी के दौरान इतावली यात्री था मार्को पोलो, वो दक्षिण भारत गया था? अब बताइए इसमें शताब्दी और शासक का नाम। तो सड़सठवां जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। इब्न बतूता जो है ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के दौरान 1333 में मोरक्को से भारत आया था और यहाँ इसे काजी वगैरह भी बनाया गया था, बाद में जेल में भी बंद कर दिया जाता है। तो मोहम्मद बिन तुगलक के दिमाग का कुछ भरोसा नहीं, 1333 में ये मोरक्को से भारत आया था और मार्को पोलो दक्षिण भारत में गया था बारह सौ बानवे में, ये इटालियन यात्री था, ध्यान दीजिएगा। तो इसमें से करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। इसके बाद प्रश्न संख्या अड़सठ को देखते हैं। अड़सठवें में आपसे कहा जा रहा है कि फतवा ए आलमगीरी ये एक पुस्तक का नाम है। ये मुगल शासक मतलब कौन से मुगल शासक के शासनकाल के दौरान तैयार की गई थी ये बताइए। और खुम्स कर के अंतर्गत ये जो खुम्स नाम का टैक्स होता था, युद्ध के दौरान लूटे हुए माल का कितना प्रतिशत या कितना भाग, यहाँ प्रतिशत में नहीं भाग में आपको बताना है, कितना भाग कर के रूप में लिया जाता था। तो दो चीज़ें पूली, पूछी गई हैं इसमें, आप देखकर बताइए। फतवा ए आलमगीरी इसके ये लिखी गई थी, किसके द्वारा लिखी गई थी ये कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे। कौन से शासक के शासनकाल के समय ये तैयार की गई थी ये आपको इसमें से देखकर बताना है। तो अड़सठवां क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। फतवा ए आलमगीरी जो पुस्तक है डी वाले को चुन लीजिए, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान तैयार की गई थी। और खुम्स कर जो है इसमें एक बटे पाँचवां भाग जो है वो टैक्स के तौर पर वसूला जाता था लूट के माल का। इसके बाद उनहत्तरवें प्रश्न में आपसे कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से मुगल शासक के शासनकाल में सबसे ज़्यादा मंगोल आक्रमण होते हैं और मुगल शासक ऐसा कौन सा था जिसके समय में पहला मंगोल आक्रमण होता है और वो कब होता है, मतलब सबसे ज़्यादा इसके समय में होते हैं, पहली बार होता है और कब होता है वो डेट आपको बतानी है। तो इसमें आप उनहत्तरवें प्रश्न को ध्यान से अगर देखें तो जो विकल्प दिए हैं उसमें करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी और बारह सौ छियानवे। अलाउद्दीन के समय में सबसे ज़्यादा कुल छः बार मंगोल आक्रमण होते हैं और इसी के शासनकाल में पहला जो मंगोल हमला है वो कादर खां के नेतृत्व में होता है, कादिर खां इसको कहा जाता था, बारह सौ छियानवे में ही होता है। तो इसमें से ए वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद सत्तरवें नंबर के प्रश्न में पूछ पूछ लिया गया है आपसे कि निम्नलिखित में से किसे दिल्ली सल्तनत का वास्तविक सुल्तान कहा जाता है और इसने सुल्तान पद की स्वीकृति खलीफा से प्राप्त की थी। तो सिपह सालार और मलिक जैसी जो उपाधियां थी उससे कुतुबुद्दीन ऐबक संतुष्ट हो गया था, वो सुल्तान के पीछे कभी गया ही नहीं। उसके बाद उसके जो उत्तराधिकारी हैं उसमें किसका नाम आएगा? ये सिंपल क्वेश्चन है, इसका उत्तर देना बहुत ही आसान है। आप जानते हैं कि इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का पहला वास्तविक सुल्तान माना जाता है। अगर एक्चुअल फाउंडर की बात करेगा तब आप इल्तुतमिश को ही चुनेंगे, बाकी संस्थापक की सिर्फ बात करेगा तो आप कुतुबुद्दीन ऐबक को चुनेंगे। इसके बाद प्रश्न संख्या इकहत्तर को देखें, इसमें कहा गया कि कौन सा सही सुमेलित है। तो इब्न बतूता इसने शाहजहां नामा को लिखा है, मिनहाज सिराज के द्वारा तबकात नासिरी लिखी गई है, बदायूनी ने किताब उर रहेला को लिखा है और इनायत खां के द्वारा मुंतखाब उत तवारीख को लिखा गया है। ये किताबों के नाम और लेखकों के नाम है। तो बताइए सही कौन सा है?
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन और सेवेंटी वन जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी होगा। इब्न बतूता ने रहला या किताबुल रहेला जो है इसको आकार दिया था। ये मोहम्मद बिन तुगलक के समय में लिखी गई थी। इसमें जो बी वाला ऑप्शन है मिनहाज सिराज वाला, तो तबकात नासिरी ये इसी के द्वारा लिखी गई है। बाकी बदायूनी ने मुंतखाब तवारीख को लिखा था और इनायत खां के द्वारा शाहजहां लिखा गया था। तो बी वाला सही है। इसके बाद सेवेंटी टू को देखते हैं। ये पूछा गया है कि कौन सी चीज़ की खेती या मतलब फसल का नाम आपको बताना है कि वो सल्तनत काल में शुरू की गई पहली फसल थी। और मुकद्दम किसको कहा जाता था? खुद मुकद्दम और चौधरी आपने सुना होगा, तो ये मध्यकालीन शब्दावली के शब्द हैं। दिल्ली सल्तनत में मुकद्दम शब्द किसके लिए इस्तेमाल होता था, बताइए। तो बहत्तरवां जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर ए होगा। देखिए नील की खेती पहली बार सल्तनत काल में ही शुरू की जाती है, अंग्रेजों के समय में ये गले की हड्डी बन जाती है। और गाँव के जो मुखिया होते थे उनके लिए मुकद्दम शब्द का इस्तेमाल होता था। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा? ए वाला होगा, इंडिगो और हेड ऑफ विलेजेस। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 73 को देखिएगा। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है। तो दिल्ली सल्तनत के केंद्रीय स्तर के अधिकारियों से संबंधित ये क्वेश्चन है। दाहिर मुमालिक ये मुख्य न्यायाधीश होता था और नायब वजीर जो था ये शाही पत्राचार का प्रमुख होता था। अमीर हाजिब जो था ये शाही दरबार का प्रभारी होता था, प्रभारी अधिकारी होता था। काजी मुमालिक जो था ये उप मंत्री हुआ करता था। और उपरोक्त में से कोई नहीं वाला विकल्प तो हमेशा ही मौजूद है। तो आप बताएं इसमें से कौन सा होगा? करेक्ट आंसर इसका देखिए सी होगा। अमीर हाजिब वाला जो दिया है ना वही एकमात्र सही है। बाकी दाहिर मुमालिक जो है वो शाही पत्राचार का हेड होता था। नायब वजीर उपमंत्री के तौर पर इस्तेमाल होता था, मतलब उसका काम ही यही होता था। अमीर हाजिब को आपने देखा ये प्रभारी अधिकारी होता था और काजी मुमालिक जो था ये मुख्य न्यायाधीश होता था। काजी से वैसे भी आप न्याय करने वाला समझ सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, इसका सी वाला हमने चुना जो कि ठीक था। प्रश्न संख्या चौहत्तर को देखिए। डेट आपको बतानी है कि उस तारीख में मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को दिल्ली से कहाँ पर शिफ्ट कर दिया, बड़ा ही प्रसिद्ध स्थानांतरण, और उसे नाम दिया दौलताबाद। तो दिल्ली से दौलताबाद तो हस्त, ये स्थानांतरित हो गई, लेकिन दौलताबाद का नाम पहले क्या था ये भी आपको बताना है। ये मूर्खतापूर्ण फैसला था और करेक्ट आंसर इसका बी होगा। तेरह सौ सत्ताईस की बात है, देवगिरी से, देवगिरी में ये राजधानी का स्थानांतरण होता है और इसको नाम दिया जाता है दौलताबाद। तो तेरह सौ सत्ताईस और देवगिरी, बी वाले विकल्प को चुना। पचहत्तरवें प्रश्न को देखिए। निम्नलिखित में से किसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक के द्वारा नहीं की गई थी? दीवाने बंदगान है, दीवाने खैरात है, दारुल शफा है, दीवाने अर्ज है, इसमें से कौन सा होगा? तो डी हो जाएगा। देखिए फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बंदगान, खैरात और शफा जो विभाग है, दीवाने शफा या दीवान का मतलब यहाँ पे विभाग से होता है, तो कुल मिलाकर ये सारे डिपार्टमेंट स्टैब्लिश किए जाते हैं। लेकिन दीवान अर्ज जो विभाग है ये बलबन के द्वारा स्थापित किया जाता है। अब आप ये बताइएगा कि दीवान अर्ज जो विभाग था ये किससे संबंधित था, इसमें क्या कामकाज होता था। इसके बाद प्रश्न संख्या छिहत्तर को देखिए। एक मुगल शासक के शासनकाल की चार विशेषताएं नीचे दी हैं और आपको पहचानना है कि ये कौन सा शासक है, बूझो तो जाने। तो इसमें आप देखकर बताएं, स्टेटमेंट दिया हुआ है, भू राजस्व में वृद्धि का काम इसने किया, गुप्तचर प्रणाली की स्थापना की, शराबबंदी का काम किया और सैन्य अधिकारियों को जागीर देना शुरू किया। अब बताइए कि इसमें से कौन सा शासक ये काम करता है? औरंगजेब, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन बलबन।
और ये जो छिहत्तरवां क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर इसमें बी हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी के साथ ये सारा हम जोड़ सकते हैं। उसने सुधार के बहुत सारे काम किए, हालांकि कठोर शासन उसका था, कहीं कहीं उसे मिलिट्री रूल भी कहा गया है। मिलिट्री रूल अपने भारतीय इतिहास में बहुत सारे शासकों के शासनकाल को कहा गया है और जब भी कोई सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन होता है तो लोग कहते हैं कि ये सैन्य शासन है, इसकी कड़ाई बहुत ज़्यादा है। तो अलाउद्दीन ने वही काम किया था, ये बहुत क्रूर और महत्वाकांक्षी शासक था। इसके बाद सतहत्तरवें प्रश्न को देखिए, जिसमें पूछा गया है कि किस क्षेत्र पर अलाउद्दीन खिलजी ने तेरहवीं शताब्दी में विजय प्राप्त की थी। तो गुजरात, रणथंभौर, चित्तौड़, तेलंगाना। अब बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो 77 जो है इसका करेक्ट आंसर ए होना चाहिए, क्योंकि गुजरात पे इसने प्राप्त की थी तेरहवीं शताब्दी में विजय। ये गुजरात वाला जो ऑप्शन है ना, इसको चुनेंगे। ये प-, ये बारह सौ अट्ठानवे की बात है। बारह सौ अट्ठानवे में वो पहले जीत हासिल करता है। रणथंभौर को तो ये चौदहवीं शताब्दी में जीता है, यानी तेरह सौ एक में। और चित्तौड़ का भी वही है तेरह सौ तीन, तेलंगाना वाला और आगे का है तेरह सौ नौ और तेरह सौ दस को आप जोड़ लीजिए। इसके बाद अठहत्तरवें क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने भारत को पृथ्वी का स्वर्ग कहा है और अलाउद्दीन खिलजी ने सीरी के दुर्ग की नींव कब रखी थी, वो भी आपको बतानी है। तो अठहत्तरवां प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है, बताइए। देखिए इसका सी हो जाएगा। अमीर खुसरो के द्वारा भारत को स्वर्ग की संज्ञा दी गई और साथ में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो निर्माण करवाया गया था सीरी दुर्ग का, वो तेरह सौ तीन की बात है। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका? सी हो जाएगा। प्रश्न संख्या उन्यासी को देखते हैं। मुगल वंश की स्थापना बाबर ने कब की थी, डेट आपको बतानी है। और लोदी वंश के शासक इब्राहिम लोदी को हरा के वो स्थापित करता है, ये तो आप जानते ही हैं। साथ में ये बताइए कि कौन से वंश ने दिल्ली सल्तनत में सबसे कम शासन किया है। दिल्ली सल्तनत में जितनी भी डायनेस्टी हुई है उसमें सबसे कम रूल करने वाले कौन से राजवंश के लोग थे, ये भी आपको इसमें देखकर बताना है। तो करेक्ट आंसर देखिए इसका बी हो जाएगा। पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी को ये हराता है और ये युद्ध के मैदान में मारा जाता है और वहीं से मुगल आ जाते हैं भारत में। और साथ में खिलजी जो थे ये सबसे कम समय तक शासन करते हैं। खिलजियों का शासन दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय का होता है। तो आप कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि सबसे ज़्यादा समय तक रूल किसने किया है। इसके बाद अस्सीवें प्रश्न को देखिए। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है। तो शिवाजी के केंद्रीय प्रशासन से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है। अब देखिए सर ए नौबत जो होता था ये सेनाध्यक्ष होता था, मतलब ये शब्द जो है ना ये सेनाध्यक्ष के लिए इस्तेमाल होता था। अमात्य कहा जाता था महालेखाकार को यानी अकाउंटेंट जनरल को। और सुरनवीस जो था ये शब्द सुरनवीस असल में महासचिव यानी सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी के लिए इस्तेमाल होता था। चिटनीस शब्द जो है ये मास्टर ऑफ सेरेमनी और फॉरेन अफेयर्स संभालने वाले अधिकारी को कहा जाता था। तो बताएं इसमें से सही सुमेलित कौन सा नहीं है, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। देखिए दबीर जो होता था ना, या इसको सुमंत कहा जाता था, तो ये विदेशी मामलों को संभालने का काम करता था, समारोह इत्यादि की देखरेख का काम भी इसी का होता था। तो इसमें से हम डी वाले ऑप्शन को बाहर कर लेते हैं। चिटनीस का काम क्या होता था, ये महासचिव होता था, तो इसमें से हम बाहर कर लिए इसे, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया। और प्रश्न संख्या इक्यासी को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक महान विद्वान दारा के द्वारा नहीं लिखी गई है? दारा शिकोह की बात हो रही है। और बताइए इसमें इक्यासी का करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो इसमें से आप देखें तो सी वाला होगा, मजमाउल बहरीन, सफ़ीनतुल औलिया और सैनतुल औलिया, इसके अलावा हसनतुल अफरीन, इस तरह की जो किताबें हैं वो दारा के द्वारा लिखी गई हैं। लेकिन ईश्वरदास नागर ने लिखा है फतूहत आलमगीर को। तो ये जो किताब है ना, ये इसमें से बाहर है और इसीलिए हम सी वाले को इसमें से चुन लेते हैं। सब मिलते जुलते नाम है तो आप गलती से टिक लगा सकते हैं। प्रश्न संख्या बयासी को देखिए, अकबर के नौरत्नों में से कौन सा एक जो है इसने बाबरनामा का कौन सी भाषा में अनुवाद किया था? मतलब अनुवादक और अनुवाद की भाषा, दो चीज़ आपको बतानी है। और ये समय जो था ये अकबर का रहता है। तो अकबर के नौरत्नों में ये शामिल था, इसलिए आपको पहचानना आसान है, इसमें पेयर दिया हुआ है। और करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। देखिए अकबर के जो नौरत्न थे उसमें अब्दुल रहीम खान खान खाना यानी जिन्हें रहीम दास कहा जाता था, बैरम खां के पुत्र थे, उन्होंने बाबरनामा का तुर्की में ट्रांसलेशन किया था, तुर्की भाषा में अनुवाद किया था और इसीलिए इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इन्हें रहीम दास भी कहा गया है काव्य में, मध्यकालीन काव्य शैली में। और इसके बाद तिरासीवें प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? तो मिर्जा मोहम्मद कासिम, वकाई हैदराबाद, नीमत अली खां या नीमत खान अली, आलमगीर नामा, अबुल फजल, यहाँ आप देख रहे हैं इन्होंने क्या किया, अपनी देखरेख में महाभारत का फारसी में ट्रांसलेशन करवाया। फैजी के समय में लीलावती का फारसी भाषा में, गणित की किताब है, फारसी भाषा में अनुवाद हुआ। अब बताइए सही कौन सा है इसमें से? तो ये जो तिरासीवां क्वेश्चन है इसका डी चुन लीजिए। एकमात्र जो फैजी वाला दिया है translation of Lilavati into Persian language, वही सही है। बाकी आप ध्यान से देखें अगर तो मिर्जा मोहम्मद कासिम के द्वारा आलिम, आलमगीर नामा जो है उसको लिखा गया है। नीमत अली खां जो है उन्होंने वकाई हैदराबाद को लिखा है। और अबुल फजल के समय में आईने अकबरी और अकबरनामा को आप देख सकते हैं। तो डी वाले को चुना और आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौरासी को देखिए, बहमनी प्रशासन से संबंधित आपको इसमें सही विकल्प का चयन करना है। तो वजीर कुल जो है ये प्रांतों का प्रमुख होता था, अमीर कुल जो था ये वित्तीय प्रमुख होता था, वजीर अशरफ जो था ये विदेशी मामले और शाही दरबार का हेड होता था, सदर जहाँ ये न्यायपालिका का प्रमुख और दान विभाग को देखने वाला व्यक्ति होता था। तो अब इसमें आपको देखकर बताना है। देखिए इसका ए हो जाएगा, इसमें जो सही नहीं है वही तलाश करना था। जो वजीर कुल शब्द था ये प्रांतों के प्रमुख के लिए नहीं बल्कि वजीर कुल यानी प्रधानमंत्री के लिए, वजीरों में सबसे ऊपर, तो प्रधानमंत्री के लिए इस्तेमाल होने वाला शब्द था, यही ए वाला एकमात्र इसमें गलत दिया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचासी को देखिए, चोल राजवंश के निम्नलिखित में से कौन शासक जो है वो पहले हुए थे और कौन से बाद में, यानी कालानुक्रम आपको व्यवस्थित करना है, इसकी क्रोनोलॉजी अरेंज करनी है। तो वीर राजेंद्र, राजेंद्र द्वितीय, कोलोतुंग या कुलोतुंग प्रथम और अधिराजेंद्र, इसमें शासकों के नाम दिए हैं, चोल राजवंश से सभी संबंधित है। और इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो राजेंद्र द्वितीय का जो समय है वो पहले है, मतलब ये एक हज़ार तिरसठ तक रूल करते हैं, उसके बाद नंबर आता है वीर राजेंद्र का, और सबसे अंतिम में है कुलोतुंग प्रथम। तो उस हिसाब से अगर हम अरेंज करेंगे तो इसका जो सी वाला अरेंजमेंट है वो परफेक्ट। इसके बाद प्रश्न संख्या छियासी को देखिए, छियासी में कहा जा रहा है कि किस शासक को जयमल कोंडा चोल या विजय राजेंद्र चोल या फिर यनाई मेल थुंजिरा देवर जैसी उपाधियों से नवाजा गया था, ये सारी टाइटल कौन से शासक की थी? तो निश्चित तौर पर कोई प्रतापी शासक होगा और इसी में से सी वाले ऑप्शन को चुन लीजिए, राजाधिराज। ठीक, राजाधिराज को हम चुनेंगे जिनका समय था एक हज़ार चौवालीस से लेकर एक हज़ार बावन तक। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सत्तासी को देखिएगा। मध्य गौड़ीय संप्रदाय, इसमें ये बताना है कि दादू दयाल जो थे वो किस संप्रदाय से संबंधित थे। तो ये मध्य गौड़ीय संप्रदाय से जुड़े थे, ब्रह्म संप्रदाय से, निपक से या फिर सखी संप्रदाय से। इसमें सिंपल है, देखकर सिर्फ आपको पहचानना है और करेक्ट आंसर इसमें निपक हो जाएगा। निपक संप्रदाय से ये संबंधित है और सी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्तासी को हमने देखा, इसका सी वाला ऑप्शन परफेक्ट है। अट्ठासीवें क्वेश्चन को देखिए, इसमें विजेता और युद्ध का नाम दिया है, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो मोहम्मद गोरी ने तराइन का दूसरा युद्ध जीता था, बाबर ने पानीपत का पहला युद्ध जीता था, अकबर ने पानीपत का दूसरा युद्ध जीता था और अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत का तीसरा युद्ध जीता था। तो सही कौन सा है? तो इसमें तो आप देखकर समझ सकते हैं कि इसका ई वाला ही चुनना चाहिए क्योंकि ये सही दिया है, जितने दिए हैं वो सब सही दिए हैं, तो हम ई वाले को चुनते हैं। इसके बाद नवासीवें प्रश्न को देखें, नीचे कुछ युद्धों के नाम दिए हैं, उन्हें आपको कालानुक्रम में अरेंज करना है। तो चौसा का युद्ध, सेमल का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध और घाघरा का युद्ध, इसमें कोड अरेंज करके आपको देखना है कौन सा सही परफेक्ट अरेंजमेंट होगा। तो नवासीवा जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें, ध्यान से देखिए, बी वाला सही है इसमें, चार एक तीन दो, इस हिसाब से करिएगा। खानवा का युद्ध होता है पंद्रह सौ सत्ताईस में और घाघरा का होता है पंद्रह सौ उनतीस में, चौसा वाला होता है शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में पंद्रह सौ उनतालीस में, बिलग्राम या कन्नौज का जो युद्ध है ये पंद्रह सौ चालीस का है, हुमायूं को भारत छोड़ना पड़ता है, और सेमल का युद्ध होता है पंद्रह सौ चौवालीस में। तो इसमें से आप देख रहे हैं बी वाला अरेंजमेंट परफेक्ट है। नब्बे नंबर के क्वेश्चन को देखिए, इसमें गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो हजार स्तंभ मंदिर जो है ये काकतीय राजवंश, अभी ऐसा ही एक क्वेश्चन हमने पीछे देखा है। बृहदेश्वर मंदिर चोल राजवंश, कैलाशनाथ मंदिर जो है ये पल्लवों के द्वारा और हजाराराम मंदिर विजयनगर साम्राज्य के द्वारा। अब इसमें आप बताइए गलत कौन सा है, तो ई वाले को पहले चुन लेते हैं। अब देखते हैं क्यों चुना गया। तो देखिए हजार खंभा मंदिर जो है ये काकतीयों के द्वारा स्थापित करवाया गया है, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं। और तेलंगाना वारंगल वाला जो है ये बृहदेश्वर मंदिर चोल राजवंश से जुड़ा हुआ है, ठीक। काकतीयों का जो क्षेत्र है वो वारंगल वाला है, ये तो आप जानते हैं। और बृहदेश्वर टेम्पल जो है ये चोलों से जुड़ा हुआ है। कैलाशनाथ टेम्पल जो है ये पल्लवों से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और इसके साथ साथ हजारा राम मंदिर जो है ये विजयनगर साम्राज्य से जुड़ा है, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है, जितने हैं वो सभी सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्यानवे को देखते हैं। विजयनगर साम्राज्य के प्रशासन में लेखपाल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इस्तेमाल होता था? रायसानी कहा जाता था, कार्निकम कहा जाता था, थावने या फिर पालिकवल। तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, कार्निकम कहा जाता था। कार्निकम शब्द जो है वो लेखपाल के लिए इस्तेमाल होता था। प्रश्न संख्या बानवे को देखिए, पंद्रह सौ बानवे में अकबर ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के खिलाफ अभियान का नेतृत्व किया था? बताइए कौन सा प्रांत था जिस पर कि विजय अभियान अकबर के द्वारा चलवाया गया था? समय था पंद्रह सौ बानवे का। तो पंद्रह सौ बानवे में जो अकबर का अभियान चलता है वो उड़ीसा के खिलाफ था, उड़ीसा राज्य के खिलाफ था, और बाकी पंद्रह सौ पंचानवे में कंधार के खिलाफ था। कश्मीर और बलूचिस्तान वाला जो है ये पंद्रह सौ छियासी का है, तो इसमें से डी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या तिरानवे में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक महान विद्वान दारा के द्वारा नहीं लिखी गई है? तो फतूहत आलमगीर है, मजमाउल बहरीन है, सफीनतुल औलिया है और हसरतुल अरिफीन है, किताब का नाम दिया हुआ है।
तिरानवे प्रश्न को आप देख रहे हैं, ए वाला ऑप्शन इसका होगा। दारा दारा शिकोह को आप जानते हैं, वो एक महान विद्वान था, उसने मजमाउल बहरीन किताब को लिखा था। और बाकी ईश्वरदास नागर जो है ये फतुहात ए आलमगीरी को लिखते हैं, तो इसमें आप समझ सकते हैं कि जो ए वाला ऑप्शन है वही बाहर हो जाता है। ऐसे ये क्वेश्चन को हमने पीछे देखा था, थोड़े मिलते जुलते विकल्प थे। प्रश्न संख्या चौरानवे को देखते हैं। मुगल काल में विदेश मामलों के जो विभाग होते थे, मतलब विदेशी मामलों को देखने वाला जो विभाग होता था, उसके लिए कौन सा शब्द इस्तेमाल होता था? तो ध्यान से देखें तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका बी हो जाएगा। दीवान रसालत मुहत, यहाँ आप देख रहे हैं दीवान रसालत मुहतसिब, ये जो शब्द है ये विदेश मामलों को देखने वाले या विदेशी मामलों को देखने वाले विभाग के लिए इस्तेमाल होता था। दीवान वजारत जो था ये राजस्व और वित्त विभाग हुआ करता था, ये आप जानते हैं। दीवान कज़ा जो है ये न्याय विभाग होता था, काजी लोग रहा करते थे इसमें। दीवान इंशा जो है ये सरकारी कागजों का संरक्षक विभाग होता था। ऐसे हम देखते थे, तो बी वाले ऑप्शन को चुना। इसके बाद पंचानवे नंबर प्रश्न को देखिए, बाबर की पुत्री जिसने कि हुमायूं नामा की रचना की उसका नाम क्या था? तो गुलबदन बेगम इसमें आप चुन लीजिए, तो सिंपल क्वेश्चन है, मतलब एक एक लाइन के जो वन लाइनर फैक्ट होते हैं उसमें आप इन्हें कवर करते हैं। सी वाले ऑप्शन को चुना। प्रश्न संख्या छियानवे को देखते हैं। सूफी साहित्य सियार उल अरिफीन के लेखक कौन थे? सैयद मुर्तजा जमालुद्दीन या फिर चिरागे देहलवी या फिर इब्ने अरबी, इसमें से कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, इसमें बी वाले को आप चुन लीजिए, ये जमालुद्दीन के द्वारा, ठीक है। और इसके बाद सत्तानवे नंबर के प्रश्न में पूछा गया कि पहली सूफी महिला कौन थी जिस, जिनका संबंध आठवीं शताब्दी से था? तो ये बसरा की राबिया थी या फिर जुलेखा थी या जमाल थी या फिर करसूम थी, ये सब महिलाओं के नाम है जो कि सूफी संत से, सूफी संप्रदाय से जुड़ी हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर 97 को आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर इसमें ध्यान से देखिएगा, ए वाला रहेगा। ये राबिया थी जो कि पहली सूफी महिला थी और काफ़ी इनकी निंदा भी होती है, लेकिन ये अपने पथ पे डटी रहती है। इसके बाद प्रश्न संख्या अट्ठानवे को देखें, असत्य कथन का आपको चयन करना है तो अरबों की सिंध विजय के बाद भारत में सूफीवाद का प्रवेश होता है। महमूद गजनवी के समय में शेख उल हुजरवी, जिनकी उपाधि दातागंज बख्श की थी, ये तुर्की सेना के कैदी हुआ करते थे। और खोजा संप्रदाय का प्रचार ये पीर सदरुद्दीन के द्वारा भारत में किया गया। और सखी सरवर जो थे ये सबसे पहले भारत में बसने वाले चिश्ती सूफी संत थे। अब बताइए कि इसमें गलत कौन सा है? तो 98 जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ई होगा, क्योंकि जितने भी कथन है वो सभी सत्य हैं, इसमें गलत कुछ भी नहीं है। और ज़्यादा ट्रिकी अगर स्टेटमेंट दिखाई दे तो उसमें संभावना होती है कि सभी सही होंगे, तो इसमें से ई वाले को चुन लिया। इसके बाद 99 को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किसने मुंतखाब लुबाब नाम की किताब को लिखा है, तो इसमें तो सीधा आपको नाम मालूम होना चाहिए। तो जहांगीर या सलीम के द्वारा ये किताब लिखी गई है। फारसी में तुजुक जहांगीरी आत्मकथा थी और बाद में फरंग जहांगीरी को संरक्षण, ये शब्दकोश था, इसको ये संरक्षण देने का भी काम करता है। तो इसमें से हम करेक्ट आंसर किसको चुनेंगे? थोड़ा सा इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, मुंतखाब लुबाब जो पुस्तक है इसको लिखने वाले कौन है? खफी खां है। संरक्षण किसके द्वारा था वो इसमें नहीं पूछा गया है। और दूसरी बात यह है कि अब्दुल हमीद लाहौरी जो है उन्होंने बादशाह नामा लिखा है, तो इसमें जितने भी नाम है उनसे संबंधित किताबों के नाम आपको पता होने चाहिए। फिलहाल खफी खां इसका करेक्ट आंसर होगा, सी वाला।
और आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 100 जो है, यानी सौवें नंबर का अंतिम प्रश्न पूछा गया कि कौन सा यात्री सबसे पहले भारत आया था। अब इसमें कुछ यात्रियों के नाम जैसे इब्न बतूता है, मार्को पोलो है, ईद सिंह और अब्दुल रज्जाक का नाम दिया है, ये सब मध्यकालीन यात्री हैं। अब इसमें आप देखकर बताइए, तो करेक्ट आंसर इसका सी होगा, ईद सिंह। इनमें से अगर देखा जाए तो ईद सिंह जो है वो सबसे पहले आया था। इब्न बतूता मोरक्को का था, यानी अफ्रीका का, चौदहवीं शताब्दी में आता है। मार्को पोलो इटली का था, ये तेरहवीं शताब्दी में आता है। ईद सिंह चीन का था और ये सातवीं शताब्दी में आता है। और अब्दुल रज्जाक जो है ये ईरानी था और ये पंद्रहवीं शताब्दी में आता है। तो सबसे पहले वाला और सबसे बाद वाला आपको मालूम होना चाहिए। तो इस मॉक में इतना ही, और तब तक के लिए नमस्कार।